हारे का सहारा बाबा श्याम हमारा। जय श्री श्याम, जय श्री श्याम। हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका Sushma ki rasoi में। और आज मैं लेके आई हूँ बाबा श्याम का प्रिय भोग चूरमा बनाना बताऊंगी, और जो श्याम बाबा को बहुत ही ज़्यादा पसंद है। और देखिए फ्रेंड्स, इसे कैसे बनाया जाता है। और अगर फ्रेंड्स आप मेरे चैनल पर नए हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लो। और इस चूरमा बनाने के लिए मैंने दो चम्मच देसी घी लिया है और चीनी ली है जिसे मैंने ग्राइंड करके ली है, एक कप दूध लिया है, एक कप आटा लिया है। और सबसे पहले हम इस तरह से एक बाउल लेंगे, बाउल में हम एक कप आटा डालेंगे। आटा मैंने छान के लिया है। और आटे में हम डालेंगे दो चम्मच घी, शुद्ध देसी घी है, क्योंकि हम भोग के लिए प्रसाद बना रहे हैं तो हम देसी घी में ही प्रसाद बनाएंगे। और घी और आटे को अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। आटा और घी आपस में अच्छी तरह से मिक्स हो जाए तब तक इसे हम अच्छी तरह से मिक्स करके लेंगे। आटा और घी हमने अच्छी तरह से मिक्स करके ले लिया। अब इसमें डालेंगे चीनी का पाउडर। और हमने तीनों चीज़ें एक साथ अच्छी तरह से मिक्स करके ले लिया। अब इसमें हम डालेंगे एक कप दूध। दूध को हम थोड़ा-थोड़ा करके ही डालेंगे, एकदम से नहीं डालेंगे। और इसका एकदम स्मूथ सा डो तैयार करके ले लेंगे। और हमने एकदम सॉफ्ट सा डो बनाकर ले लिया है इसका। और इसे हम एक से दो मिनट के लिए इसी तरह से मसलेंगे। और इसे मैंने तीन से चार मिनट के लिए अच्छी तरह से मसल के ले लिया है। इसे अब हम दस से पंद्रह मिनट के लिए रेस्ट के लिए रखेंगे और ऊपर से कर देंगे कवर इसे। और इस तरह से मैंने इस भोग के लिए थोड़ा सा ड्राई फ्रूट लिया, थोड़ी सी किशमिश ली है जिसे काट के मैंने ले ली है। दस से पंद्रह मिनट हो चुके हैं, चलो देख लेते हैं। आटा हमारा बिल्कुल सॉफ्ट हो चुका है। इसे हम दोबारा से एक दो मिनट के लिए मसल लेंगे अच्छी तरह से। और एक से दो मिनट के लिए हमने अच्छी तरह से मसल के ले लिया। अब इसमें से छोटी-छोटी लोई लेंगे हम और इस तरह से इसकी छोटी-छोटी लोई लेके हम इसकी मुठिया बना लेंगे। इस तरह से आपको दिखा रही हूँ। इस तरह से सभी मुठिया बनाकर हम ले लेंगे और एक एक करके सभी मुठिया बनाकर एक प्लेट में ले लेंगे हम। और मैंने एक एक करके सभी पीसेस की मुठिया बना के ले ली। आप चाहे राउंड शेप में भी इसे बनाकर ले सकते हो। और मैंने कढ़ाई ली है, कढ़ाई में हम डालेंगे शुद्ध देसी घी। और एक चम्मच मैंने घी लिया, घी को अच्छी तरह से गर्म कर लिया। अब इसमें हम डालेंगे बादाम। कुछ सेकंड के लिए इसे हम भून लेंगे। और जो किशमिश है हम इसी तरह से लेंगे, उसे भूनेंगे नहीं। एक से दो मिनट के लिए ही बस इसे हम भूनेंगे, ज़्यादा नहीं भूनेंगे। कुछ मिनट हो चुके हैं इसे भूनते भूनते। अब इस तरह से इसे हम प्लेट में निकाल के ले लेंगे और इसे हम अब रखेंगे साइड में। और दोबारा से उसी कढ़ाई में हम घी डालेंगे, दो से तीन बड़े चम्मच, और उसे भी हम गर्म करके ले लेंगे घी को। घी हमारा अच्छी तरह से गर्म हो चुका है। गैस का फ्लेम हम धीमी आंच पर रखेंगे और इसे हम धीमी आंच पर ही फ्राई करेंगे ताकि अंदर तक अच्छी तरह से कुक हो जाए, पक जाए। और एक एक करके आराम आराम से डालेंगे। एक बार में जितने आएंगे उतने हम फ्राई करके ले लेंगे इसे।
और इसे हम दो से तीन मिनट के लिए एक साइड से फ्राई होने के लिए रखेंगे। धीमी फ्लेम पर ही हम इसे फ्राई करेंगे ताकि अंदर तक अच्छी तरह से पक जाए, कच्चा टेस्ट ना आए इसका। और इसे हम इस तरह से पलट देंगे और इसे अल्ट पलट कर हम अच्छी तरह से चार से पाँच मिनट के लिए फ्राई करके ले लेंगे। और हमने इसे अच्छी तरह से फ्राई करके ले लिया। चार से पाँच मिनट हो चुकी है, इसे अल्ट पलट कर हमने अच्छी तरह से फ्राई कर लिया है। इसका कलर भी चेंज हो चुका है। ये देखिए कितने अच्छे लग रहे हैं देखने में और गोल्डन गोल्डन कलर भी आ चुका है इसके ऊपर। ये बाहर से बिल्कुल क्रिस्पी क्रिस्पी हो गए हैं फ्राई करते करते। और इस तरह से आप चूरमे का प्रसाद बनाओगे तो बहुत टेस्टी बनता है ये प्रसाद। प्रसाद तो वैसे भी बहुत टेस्टी होता है खाने में। और हम बाकी बच्चा भी पूरी इसी तरह से फ्राई करके ले लेंगे। सभी हमने फ्राई करके मुठिया ले ली है। अब हम इस तरह से मिक्सी का जार लेंगे और सभी मुठिया को तोड़कर इसके अंदर ऐड करेंगे। एक बार में जितने आएँगे मिक्सी के जार में हम उतने लेकर इसे ग्राइंड करके ले लेंगे। और अब हम इस तरह से मिक्सी के जार का ढक्कन लगा लेंगे और कुछ सेकंड के लिए इसे चलाकर हम इसका चूरमा बनाकर ले लेंगे। और ये देखिए चूरमा कितना बढ़िया बना है इसका, बिल्कुल दानेदार आपको दिखाऊँगी मैं। और इसे मैं आप प्लेट में निकाल के ले लूँगी चूरमे को। और बाकी बचा भी हम इसी तरह से तैयार करके ले लेंगे। अब हम दूसरा पूर भी इसी तरह से ग्राइंड कर लेंगे। और दोनों पूर हमने ग्राइंड करके ले लिया। अब मैं इसमें डालूँगी चीनी का पाउडर, दो से तीन बड़े चम्मच। और साथ में डालूँगी मैं सोगी, जो मैंने बारीक कट करके ली हुई है। और साथ में लेंगे हम बादाम जो हमने फ्राई करके लिए हुए हैं, वो भी मैं इसमें ऐड कर रही हूँ। और हम डालेंगे दो से तीन बड़े चम्मच देसी घी। और इसे हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। ये चम्मच से नहीं अच्छी तरह से मिक्स होंगे, हम इसे हाथों से अच्छी तरह से मिक्स करके लेंगे। और एकदम बढ़िया से मिक्स करेंगे, आपस में अच्छी तरह से सभी चीज़ें मिक्स हो जाए। लगभग हम दो से तीन मिनट के लिए इसे ऐसे ही मिक्स करते रहेंगे। और हमने प्रसाद को एकदम अच्छे से मिक्स कर लिया। आप चाहे तो इसमें इलायची पाउडर भी मिक्स कर सकते हो टेस्ट के लिए, उसका टेस्ट भी बहुत बढ़िया आता है। देखिए फ्रेंड, बाबा श्याम का प्रिय भोग बनकर तैयार हुआ है और हम बाबा जी को लगाएँगे भोग प्रसाद का। और दोस्तों, अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो आप भी इस तरह से बाबा श्याम जी का प्रिय भोग बनाएँ चूरमे का और अपने श्याम जी को भोग लगाएँ। और अगर फ्रेंड्स आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, दोस्तों में शेयर कीजिएगा और मुझे सपोर्ट करने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। जय श्री श्याम, जय श्री श्याम, हारे का सहारा बाबा श्याम हमारा।